दोस्तों हम डिस्कस करेंगे एक simple and small house plan के बारे में। जैसे कि दोस्तों इसका साइज़ आपको मिलेगा, देख सकते हैं इसका साइज़ आपको मिलने वाला है twenty two feet by thirty three feet का। तो ये सिंपल तरीके से डिज़ाइन किया गया है, तो इसका डिटेल्स हम शेयर करेंगे आपके साथ। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे बात करेंगे, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं स्टेप्स मिलेगा एंट्री करने का एंड यहाँ पे हमने स्टीयर का जैसे कि फिक्सिंग किया है जीने का, तो देख सकते हैं सी टाइप का जीना मिलेगा आपको। यहाँ पे 10 इंच का ट्रेड, उसके बाद 6 से 7 इंच का राइज़र डाल सकते हैं, तीन फीट वाइट का स्टेप्स। तो यहाँ पे हम दोस्तों बात करेंगे, सबसे पहले वाल का इरेक्शन लेंगे, जैसे कि बाहर और अंदर की दीवारें। तो दोस्तों बाहर की यहाँ दीवार दस इंच की है और अंदर की पाँच इंच की एक सर्टन हाइट हमने लिया। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे प्लिंथ हाइट क्या रखें, कन्फ्यूज़न लोग रहता है कि कुर्सी लेवल तक का हाइट हम कितना रखें अप ग्राउंड से। दोस्तों आपको हम आ, कहना चाहेंगे कि आप सजेस्ट करेंगे कि आप प्लिंथ का हाइट हमेशा डेढ़ से दो फीट तो रखें ही, या फिर दूसरे लेवल के हिसाब से देख लें। उसके बाद एंट्री यहाँ से करेंगे, वारांडा मिलेगा एंड सबसे पहले मेन डोर यहाँ पे मिल रहा है। देख सकते हैं मेन दरवाज़ा साढ़े तीन फीट बाई सात फीट का ले सकते हैं मिनिमम, या फिर मैक्सिमम आप अपने हिसाब से देख लें चार फीट भी ले सकते हैं। ओके, एंड यहाँ से जैसे सीट आउट वारांडा है, अंदर आते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको एक बेडरूम मिल रहा है। तो इस बेडरूम के लिए दोस्तों आपको एक डोर मिलेगा, इसका ओपनिंग हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। एक्चुअली इसका साइज अगर मिलेगा इस डोर का तो तीन फीट बाई सात फीट का यहाँ पे इस बेडरूम का डोर मिलेगा, जिसके थ्रू आप इस बेडरूम में एंट्री कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे स्टीयर है, उसके नीचे में आपको मिलेगा बाथरूम। देख सकते हैं हमने स्टीयर के नीचे में यहाँ पे बाथरूम प्रोवाइड किया है। तो इस तरह से दोस्तों जीने के नीचे में बाथरूम एडजस्ट कर सकते हैं आप। ओके, तो ये वाला आपको इसका साइज हम दोस्तों लास्ट में पूरा डिटेल शेयर करेंगे साइज का, तो ये वाला आपको मिल जाएगा। एंड यहाँ से इस वाल को दोस्तों यहाँ से थोड़ा सा इरेक्ट कर सकते हैं आप, ये वाला। ओके, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सी टाइप का स्टीयर है एंड यहाँ पे बाथरूम रह जाएगा ये वाला पोर्शन में। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे अगर बात करेंगे तो आपको ये ओपन किचन प्रोवाइड किया गया है। देख सकते हैं दो फीट वाइड दो फीट आठ इंच इसका हाइट लेंगे तो open kitchen open kitchen hall में रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक बेडरूम मिलेगा और इस बेडरूम का जो डोर मिलेगा आपको three feet by three feet by seven feet का डोर है एक्चुअली यहाँ पे देख सकते हैं। एंड सेवन फीट के ऊपर थ्री फीट का वाल मिलने वाला है। इस प्रकार से दोस्तों ये वाला बेडरूम का आपको डोर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक बेडरूम मिलेगा, इसका भी आपको डोर मिलेगा तीन फीट बाई सात फीट का। तो दोस्तों यहाँ पे जितना भी बेडरूम्स इस प्लान में हमने प्रोवाइड किया है तो डोर का साइज हमने बेडरूम का three feet by seven feet का ही रखा है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से। दोस्तों चलो बात कर लेते हैं विंडोज़ के बारे में कि विंडो कहाँ कहाँ पे। फ्रंट की बात करें तो इस बेडरूम के लिए एक विंडो मिल जाएगा जिसका साइज़ आपको मिलेगा साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का लेंगे, क्योंकि रूम छोटा है एंड उसके हिसाब से विंडो अब लार्ज ठीक नहीं रहता। ओके, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर बात करेंगे तो एक विंडो यहाँ पे आ जाएगा हॉल एरिया में। इसका विंडो का साइज़ आप देख सकते इसका लाइन आ रहा है अंदर में। तो इसको पहले हम रिमूव कर लेंगे ताकि प्रॉपर डोर का ओपनिंग आपको मिलेगा। यहाँ पे ओपन किचन भी है तो ये वाला देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि बेडरूम है तो उसके लिए एक विंडो लेंगे सात, साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का हो गया। एंड बाइक साइड अब अगर आपको जगह है सेट बैक एरिया तो रख सकते हैं, यहाँ पे हम नहीं दिखाएंगे विंडो। एंड एक विंडो यहाँ पे रख सकते हैं साढ़े तीन फीट बाई आपको चार फीट का विंडो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आपको मिलेगा इस साइड में जैसे कि एक बेडरूम है तो यहाँ पे भी आपको एक विंडो मिल जाएगा, इसका हम ओपनिंग प्रोवाइड कर लेंगे। चलो दोस्तों इसका हम साइज़ की बात कर लेते हैं, इसका डायमेंशन किस प्रकार से मिलने वाला है, इसका साइज़ क्या मिलने वाला है। दोस्तों हम प्लान के साइज़ की बात करेंगे तो सबसे पहले आउटर डायमेंशन की बात कर लेते हैं कि आउटर डायमेंशन का साइज़ आप देख सकते हैं, ये वाला अपने ट्वेंटी टू फीट बाई ये थर्टी थ्री फीट का प्लान है। तो यहाँ पे अगर रूम का साइज़ दोस्तों बात करें तो रूम का साइज़ आपको मिल जाएगा नाइन फीट फाइव इंच, यहाँ पे देख सकते हैं nine feet five inch by eleven feet four inch का है। उसके बाद ये वाला रूम दोस्तों ten feet six inch by यानी कि ये भी एलेवन फीट फोर इंच ही होगा। ओके, तो यहाँ पे एग्जैक्ट यहाँ पॉइंट हम लोकेट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपको मिल जाएगा एलेवन फीट फोर इंच का। उसके बाद यहाँ पे बाथरूम रहेगा जो पाँच फीट बाई अब दोस्तों पाँच फीट नौ इंच का मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आपको ओपन किचन है, उसके हॉल के साथ की बात करेंगे तो ये वाला डायमेंशन आप देख सकते हैं, ये आपको मिल जाएगा यहाँ पे एग्जैक्ट चौदह फीट ग्यारह इंच बाई आपको यहाँ पे मिल रहा है दोस्तों दस फीट दो इंच का मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ये वाला dimension nine feet five inch by आपको दोस्तों मिल जाएगा एट फीट टू इंच का मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर बात करेंगे इस रूम का तो इसका साइज आपको मिलेगा ten feet six inch by आपको नाइन फीट का मिलेगा। उसके बाद सीट आउट की बात करेंगे तो सीट आउट का डायमेंशन, वारंडा का डायमेंशन दोस्तों यहाँ पे मिल जाएगा nine feet five inch by आपको फाइव फीट फाइव इंच। उसके बाद दोस्तों स्टीयर की बात करेंगे, स्टीयर तीन फीट वाइड का रहेगा तो आप देख सकते हैं। दोस्तों ऑल ओवर बात करेंगे बाईस फीट बाई तैंतीस फीट का प्लान, काफ़ी शानदार प्लान, उम्मीद करता हूँ प्लान काफ़ी अच्छा लगा आपको। Thanks for watching this video.